चलिए इसको बात करने वाले हैं किन स्टॉक्स के अंदर आपको अब एक्शन देखने को मिल सकता है। देखा जाए तो काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर हम लोग को जो इस समय Q4 के रिगार्डिंग जो है हलचल देखने को मिल रही है, तो नतीजे आ रहे हैं, साथ में कंपनियां डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही हैं, तो अच्छा खासा मोमेंटम हमें कंपनियों के अंदर देखने को मिल रहा है। स्टॉक्स भी आपको ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो टोटल हम लोग का मार्केट है NIFTY 50, वो भी ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है। NIFTY 50 के काफ़ी सारे शेयर्स इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं जिनके अंदर अच्छा खासा मोमेंटम बना हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि आज के दिन आपको किन स्टॉक्स के अंदर एक्शन देखने को मिल सकता है और आगे इन स्टॉक्स के अंदर आप किस तरीके की रूपरेखा तैयार करके चल सकते हैं। तो काफ़ी सारी कंपनी हम लोग को इस तरह से दिखाई दे रही हैं जिनके अंदर रिगार्डिंग Q4 के हम लोग को बड़ी हलचल देखने को मिलती रहती है। तो सबसे पहले हमारी कंपनी होने वाली है BEML। तो इसके अंदर आज के दिन हम लोग को एक्शन देखने को मिल सकता है क्योंकि ये कंपनी आज पेश करने वाली है अपने क्वार्टर फोर के नतीजे। तो अब नतीजों से पहले स्टॉक्स के अंदर आपको भारी उतार चढ़ाव देखने को मिलता है, वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है। पिछला एक महीना जो इसके अंदर रहा है अब तक सिर्फ अप एंड डाउन ही हम लोग को इसके अंदर देखने को मिला है। ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आया, वापस से गिरावट देखने को मिली, नीचे आता है तो वापस से खरीदारी का इसके अंदर हम लोग को लेवल देखने को मिलने लगते हैं। फिलहाल की डेट में देखा जाए तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छा खासा पैसा इस कंपनी ने बना दिया है। तो कहीं ना कहीं अनुमान यही लगाया जा सकता है कि जो 1 जनवरी 2021 से लेकर अब तक का क्वार्टर इस कंपनी का रहा है, अच्छे खासे ऑर्डर इस कंपनी को मिलते हुए नजर आए हैं। तो एक जो है अच्छी खासी जो है क्वार्टर फोर के अंदर हम एक उम्मीद करके चल सकते हैं कि नतीजे अच्छे खासे हम लोग को दिखाई दें। तो एक एक्शन जो है आज हमें BEML के अंदर देखने को मिल सकता है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा जो अगली कंपनी हमारी दिखाई दे रही है GOCL corporation ltd, इसी स्टॉक्स के अंदर हम लोग को आज के दिन एक एक्शन देखने को मिल सकता है। कंपनी के हाथ में एक बड़ा ऑर्डर लगता हुआ नजर आ रहा है और इस ऑर्डर की कीमत बताई जा रही है लगभग 2.87 बिलियन रुपीस के आसपास। तो 2.87 बिलियन रुपीस का एक बड़ा ऑर्डर इसे मिलता हुआ नजर आ रहा है। और किससे मिलता हुआ नजर आ रहा है? कोल इंडिया से। कोल इंडिया कोल इंडिया से इस कंपनी को बड़ा ऑर्डर मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो आज इस कंपनी के अंदर हम लोग को बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है। दूसरी हमारी ये कंपनी है GOCL corporation. यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा जो पिछले छः महीने रहे हैं लगातार इस कंपनी के अंदर भी हम लोग को मजबूत लेवल देखने को मिले हैं। ओवरऑल ये स्टॉक्स ऊपर नीचे बराबर होते हुए पॉजिटिव हम लोग को दिखाई दे रहा है और लगभग तीस परसेंट के आसपास हम लोग को इसके अंदर तेजी के लेवल देखने को मिल रहे हैं। इसी तरीके से एक जनवरी 2021 से लेकर तेजी है। पिछले पाँच साल का मोमेंटम देखें तो स्टॉक्स के अंदर अच्छे खासे लेवल हम लोग को ऊपर की तरफ देखने को मिले थे। लगभग छः सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स चला गया था 2018 में, तो वहाँ से लगातार गिरावट इसके अंदर चल रही थी। अब धीरे धीरे करके ही अच्छा खासा मोमेंटम इस कंपनी के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। तो इस स्टॉक्स को भी जो है आप अपने रडार पर रख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो सेल कंपनी। तो आप जानते हैं कि आज देर रात जो है इस कंपनी के क्वार्टर फोर के नतीजे डिक्लेयर हो चुके हैं और बड़ी हलचल अब आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिलेगी क्योंकि नतीजों के अंदर अच्छा खासा रुझान हम लोग को देखने को मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि कंपनी को क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी कंपनी को प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। तो जिसकी वजह से उम्मीद करके यही चल सकते हैं कि कहीं ना कहीं अच्छा खासा मोमेंटम जो है आज के दिन आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो चौंतीस दशमलव चार बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल के आया है और अगर पिछले साल का देखें तो 27 बिलियन के आसपास ही हम लोग को ये प्राप्त हो रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गजब का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। साथ ही अगर कंपनी के रेवेन्यू देखें तो लगभग 232 बिलियन रुपीज़ के आसपास निकल गया है। पिछले साल का देखें तो इकसठ, एक सौ इकसठ बिलियन के आसपास ही हम लोग को देखने को मिल रहा था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रेवेन्यू भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही ये कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है। लगभग एक रुपया अस्सी पैसे प्रति शेयर के हिसाब से कंपनी ने डिविडेंड का ऐलान किया है। तो बड़ी हलचल आपको आज के दिन सेल कंपनी के अंदर देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं दोस्तों इंडियन बैंक के बारे में। तो बड़ी हलचल आपको इंडियन बैंक के अंदर देखने को मिल सकती है। स्टॉक्स के अंदर एक गिरावट हम लोग को देखने को मिल सकती है। इसके पीछे कारण निकल के आ रहा है, आरबीआई की तरफ से हम लोग को एक अनाउंसमेंट देखने को मिला और यहाँ पे तीन अकाउंट इस तरीके के दिखाई दे रहे हैं इंडियन बैंक के अंदर जो कि फ्रॉड करते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है कि एनपीए की सिचुएशंस बढ़ती हुई नजर आ सकती है, तो जिसकी वजह से हमें आज इंडियन बैंक के अंदर हलचल देखने को मिल सकती है। तो इस स्टॉक्स को भी आप फोकस में रख सकते हैं। पिछले छः महीने बराबर आपको उतार चढ़ाव के इस कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं, तो इस स्टॉक्स को आप फोकस में रख सकते हैं। बड़ा एक्शन जो है आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों अगली कंपनी के बारे में, तो एवरेस्ट कैंडो सिलेंडर। इस कंपनी की चांदी कटती हुई नजर आई थी। आपने देखा कि जिस तरीके से कोविड की सिचुएशन चल रही थी, लगातार ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ती हुई नजर आ रही थी, तो जिसकी वजह से इस स्टॉक्स के अंदर हम लोग को ऊपर के लेवल देखने को मिले थे। मैं पिछले छः महीने का चार्ट आपको दिखा देता हूँ। लगभग एक सौ छियालीस रुपये तक ये स्टॉक्स चला गया था। उसके बाद में लगातार इसके अंदर हम लोग को ऊपर नीचे डिसअपॉइंटमेंट देखते देखते ओवरऑल नीचे के लेवल ही देखने को मिल रहे हैं। तो इसके अंदर जो हम लोग को बड़ी खबर प्राप्त हो रही है वो ये प्राप्त हो रही है कि एक दूसरी कंपनी है जेवी एग्रीमेंट, जेवी, जेवी के साथ में एग्रीमेंट करती हुई नजर आ रही है ये गैस के रिगार्डिंग। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से गैस के रिगार्डिंग एग्रीमेंट करती हुई नजर आ रही है, कहीं ना कहीं अपने जो है बिजनेस को मजबूत बनाने के लिए ही ये कंपनी ये सारी चीज़ करती हुई नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं एक एक्शन की उम्मीद इस कंपनी के अंदर भी आज के दिन हम करके चल सकते हैं। दोस्तों अगर पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.